जैई सिरी शाम प्रेमियों, आज में बाबा शाम की कृपा से आपको एक बहुती मार्मिक कथा सुनाने जा रहा हूँ ये कथा एक मा की है, एक पिता की है प्रेमियों, एक दमपत्ती जो शाम बाबा के परम भक्त थे हर ग्यारस पे खाटु आया जाया करते थे बड़े ही नेक रिदय और दयावान थे वो विवाह के कई बर्शों बाद भी उनके घर संतान नहीं हुई इस बात की उन्हें बहुत चिंता रहती थी एक दिन उन दोनों ने एक फैसला किया क्यों न हम अनात हाश्रम से एक बच्चा गोद ले आएं एक अनात को मावाप मिल जाएंगे और एक बे अुलाद को अुलाद मिल जाएंगे यही सोच कर वो अनात हाश्रम से एक बच्चा गोद ले आते हैं तो आइए कथा की तरफ बढ़ते हैं प्रेम से कहिए जैई श्रीशाम हारे के सहारे कीजे शीश के दानी कीजे, सांवरे सरकार कीजे बिखरे हुए रिष्टों की आदे बिखरे हुए रिष्टों की आदे, जब जब याद दिलाएंगी कितना सभालो, कितना रोकलो, आखे मगर भर जाएंगी बिखरे हुए रिष्टों की आदे बिखरे हुए रिष्टों की आदे कैसे बड़ी भगवान इसे है मा आज यही बत लाऊंगा मा की एक अनोखी ममता तुम सब को दिखलाऊंगा बात हकीकत है एक घर की जिसकी कथा सुनाऊंगा मा की कदर नहीं है जिनको उनको यही समझाऊंगा सुनके नजरे उन बेटों की अपने आप जुक जाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे एक सुखी परिवार था ऐसा घर में हर खुश हाली थी लेकिन एक आउलाद के बिना खुशिया खाली खाली थी पूजा पाठदाने भंडारे सब कुछ करके हार गए सुख न मिला आउलाद का उनको पती पत नीला चार हुए डॉक्टर ने भी यही कहा मा आप नहीं बन पाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे विखरे हुए रिष्टों की आदे वारिस विनला वारिस हो गए वारिस विनला वारिस हो गए चिंता यही सताती थी कैसे चलेगा वन्श हमारा बात समझ ना आती थी रोते दोनों पती पतनी थे कुछ भी समझ में ना आएं एक दिन जाके अनात आशिरम बच्चा वहां से ले आए खुश थे अब अपने आंगन में खुशियां जूमे गाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे विखरे हुए रिष्टों की आदे जब बच्चा कुछ बड़ा हुआ जब बच्चा कुछ बड़ा हुआ तो इसकुल ले जाते थे दोनों उस नंभे से फूल के उपर जान लुटाते थे वो दोनों सब कुछ था न्योच्छा मरे उस पे जान जिगर घर बार सभी कुछ भी मांगता उनका लाडिला करते ना इनकार कभी उनको था विश्वास लाल से घर में खुशियां आएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे पड़ते लिखते बड़ा हो गया पड़ते लिखते बड़ा हो गया शादी योग हो गया वो कारोबार संभाल लिया सब इतना योग हो गया वो माता पिता की सेवा करता देता हर सम्मान उने मन ही मन पूजा करता था मानता था भगवान उने माता पिता ये कहते तुझसे पुष्ट मेरी तर जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे निखिरे हुवे रिष्टों की आदे नहीं पता था मात पिता को जिसको हमने पाला है उसी के हाथों अब इस घर में क्या क्या होने वाला है आफिस में ही इक लड़की से उसकी आखें जार हो गई चार हुई एक बार तो राते दोनों की बीमार हो गई दोनों को एहसास नहीं था यादे यू तड़ पाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे नशा चड़ा जब प्यार का उन पे नशा चड़ा जब प्यार का उन पे नश के आदी हो गए वो सिगरेट और शराब और बीयर सब के आदी हो गए वो बाहर जाना देर से आना बाते अब ये आम हो गई इन दोनों के प्यार की बाते आफिस में सरयाम हो गई चली हवाए प्यार की ऐसी दूर तलक अब जाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे विखरे हुए रिष्टों की आदे इधर पिता माता की ममता इधर पिता माता की ममता ने कुछ ऐसा काम कर दिया आफिस घर का रोबार सभी कुछ उस बेटे के नाम कर दिया उधर उसी बेटे ने कोर्ट में छुपकर शादी कर डाली लड़की थी जो आफिस वाली बन गई उसकी घर वाली ना जाने किसमत की घडिया अब क्या रंग दिखाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे विखरे हुए रिष्टों की आदे इधर चल रही बात ब्याह के इधर चल रही बात ब्याह के अपने बेटे की घर में लड़की देखने कल जाना है उन्हे बड़े उचे घर में मात पिता दोनों पुल कित है लाएंगे घर दुलहनिया मधुर मधुर जनकार करेंगी घर में बहु की पैजनिया किलकारी घूंजेगी घर में परिया गीत सुनाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे कोट से ब्याह रचा के बेटा कोट से ब्याह रचा के बेटा दुलहन ले आया घर में माता पिता हैरान हो गए मातम साच आया घर में कहा बापने तब बेटे से हम अगर तुम बत लाते धुम धाम से तुम दोनों का ब्याह खुशी से करवाते मा को पता नहीं था इसका खुशिया यू जल जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे शादी को छे माह न बीते रंग दिखाने लगी बहु सास ससुर से जगडा करके काम कराने लगी बहु बात बात पे तु तु मैं मैं रोज सताने लगी बहु सास ससुर के आगे बैठके मदिरा पीने लगी बहु आगे दोनों की तकदीरे कैसे दिन दिख लाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे मिखरे हुवे रिष्टों की आदे ससुर लगाता ज़ाडू घर में ससुर लगाता ज़ाडू घर में सास माजती है बरतन भूखे रहे शाम तक दोनों होने लगा कमजोर बदन बेटे की ओकात नहीं थी वहु के आगे कुछ बोले कुंगा बहरा बनके रहता कभी न अपना मुझ खोले रखना हात अनाथ के उपर खुद को ही रुलवाएंगी विख्रे हुवे रिष्टों की आदे विख्रे हुवे रिष्टों की आदे इक दिन पत्नी रात में बोली घर में तभी रहेंगे हम जब तुम इस बुड़े बुड़िया को छोड़ के आओगे आश्रम बोला पती नशे में हसके मैं भी यही सोचता हूँ तुम भिन कैसे रहूंगा मैं तो इने आश्रम भेजता हूँ होता नहीं विश्वास उलादे इतना भी गिर जाएंगी विख्रे हुवे रिष्टों की आदे विख्रे हुवे रिष्टों की आदे बाहर खड़ी सुन गही माता बेट बहु की सब बाते होने लगी दोनों आखों से जर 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 बरसाते बिजली तूट पड़ी सीने पर विखर गए अर्मान सभी हात जोड के तडप के बोली उठा लो है भगवान अभी इस तन में अब मेरी सासे और नहीं चल पाएंगी बिखरे हुवे रिष्टों की आदे बिखरे हुवे रिष्टों की आदे पती पत नीला चार है बैठे भरे है आसू आखों में बिजली गरजे उठे आधिया दोनों के जजबातों में जहां से लाए इसे उठाके वही हमें भिजवाएगा सोचा नहीं था हम दोनों ने ऐसा भी दिन आएगा ना जाने अपनी तकदीरे आगे क्या करवाएंगी बिखरे हुवे रिष्टों की आदे बिखरे हुवे रिष्टों की आदे उसी रात में उन दोनों ने अपने घर को छोड़ दिया जहां जहां कोई मोड मिला उस मोड बे खुद को मोड दिया कारो बार घर बार सभी कुछ कल तक था जिन हाथों में पैदल भटक रहे हैं दोनों आज अंधेरी रातों में जाने कहां अन जानी राहें इनको लेकर जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे सुभा उठे जब बेटा बहुतों सुभा उठे जब बेटा बहुतों माता पिता गायब बाए बेटा हुआ परेशान मगर वो बहु खुशी से मुसकाए कागज पड़ा दिखा सोफे पे जिस पे लिखाई पिता की थी हमने तुमे था इसलिए पाला चिंता अपनी चिता के थे हम तो क्या यादे भी हमारी नहीं लोट कर आएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे इन दोनों की किसमत देखो अब क्या रंग दिखाती है राजा से बन गए रंक ये कहा इने ले जाती है हुआ हाल बेहाल दोनों का पैदल चला नहीं जाता जाना है किस और हमें कोई रस्ता नजर नहीं आता हमको ये गुम ना मीरा है जान कहा ले जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे दोनों बैठे सडक किनारे कोई आस नहीं दिल में कैसे कटेगा जीवन अपना पलपल है अब मुश्किल में आखे बरस रही दोनों की आगे जाने क्या होगा बोला पती संभालो खुद को होगा वही जो लिखा होगा आज है जीवन में वीराना कलिया कल मुस्काएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे कार एक आकर रुकती है कार एक आकर रुकती है कार एक आकर रुकती है पता नहीं है जाने कहां ठिकाना है जाना है अब हमें वहीं ये राहे जहां ले जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे लड़की उतर गई गाडी से लड़की उतर गई गाडी से पास में आकर यूं बोली मुझको अपनी गुडिया समझो बेटी बना लो मुह बोली आओ मेरे साथ चलो मां पास में ही मेरा घर है नीचे है खाने का धाबा घर धाबे के उपर है रो दूंगी मैं मम्मी अगर जो विनती मेरी ठुक राएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे उस बेटी का प्यार देखके ममिता तडप उठी उनकी उसके मुह से मम्मी सुनके उमड़ पड़ी मम्मिता उनकी उस गुड़िया को गले लगाके दोनों रोए जी भरके चले गए पती पतनी दोनों उसके साथ बैठ करके लिखा भविश के अंदर है जो आखे क्या पड़ पाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे अब हालात बहु बेटे का आओ तुम्हे दिखाते हैं महफिल लगती है अब घर में पीते और पिलाते हैं किसी की पतनी पती किसी का यूही गले लग जाते हैं बेशर्मी की चादर ओड़ी जरा नहीं शर्माते हैं आने वाली इनकी नसले जाने कहां तक जाएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे विखरे हुवे रिष्टों की आदे पती के आफिस जाते ही वो पती के आफिस जाते ही वो गैरों को बुलवाने लगी तोड़ के मरियादा गैरों की बाहों में धल जाने लगी पती ने एक दिन देख लिया रंग रलिया मनाते पत्नी को अपने घर की इजत सारी दाव लगाते पत्नी को चीख के बोला तेरी आदते घर मेरा लुटवाएंगी विक्रे हुवे रिष्टों की आदे होने लगा कलेश रोजी ही पढ़ने लगी है तकरारे नफरत बढ़ गई उन दोनों में दिलों में बन गई दीवारे एक दिन बात बिगड़ गई काफी पत्नी चली गई घर से आई याद पिता माता की अखिया लहर लहर बर से आसु पोँछने की खातिर अब मम्मी जी नहीं आएंगी बिखरे हुए रिष्टों की आदे बिखरे हुए रिष्टों की आदे रहने लगा उदास रात दिन रहने लगा उदास रात दिन ना खाता ना पीता था अपनी करनी पर पच्छता था ना मरता ना जीता था कुछ ही दिनों में हालत उसकी हो गई एकदम पागल सी उत्रा चेहरा बढ़ गई दाड़ी सूरत हो गई काजल सी लगने लगा उसकी हालत से सास थमसी जाएंगी बिखरे हुए रिष्टों की आदे लगा ढूंडने मात पिता को शहर शहर हर गली गली पूछ पूछ के हार गया वो खबर मगर कुछ नहीं मिली शमा मांगने की खातिर वो खाटू के दरबार गया बोला रोके शाम प्रभू से जीवन ये बेकार हुआ जब तक ना मिले पाएंगे वो अखिया नीर बहाएंगी बिखरे हुए रिष्टों की आदे कुछ दिन रहा शाम चरणों में कुछ दिन रहा शाम चरणों में सुभ शाम दर्शन करता बैठा रहता शाम द्वार पे उसका जब तक मन करता ग्यारस के दिन दर्शन करके बैठ कार में निकल पड़ा बाबा से कह करके बेटा उन्हें धूंड ने निकल पड़ा पता नहीं था रहे उसकी जान कहा ले जाएंगी विखरे हुँ मेरे रिष्टों की आदे उधर सुनो गुडिया का ढ़ावा उधर सुनो गुडिया का ढ़ावा कुछ दिन में मशहूर हुआ जिसने खाया एक बार फिर खाने पर मजबूर हुआ खाना बनाते तीनों मिलके मादा पिता गुडिया रानी लगने लगी है भीड वहाँ अब रुकने लगे है सैलानी हक से कहती बेटी मा से हाथ से मुझे खिलाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे विखरे हुए रिष्टों की आदे आके कार रुकी ढाबे पर आके कार रुकी ढाबे पर बेटा उत्रा गाडी से शकल देखके यूँ लगता था अभी उठा है बिमारी से बैठ गया खाने की मेज पर देख लिया माने उसको तडप उठी भर गया कलेजा हो गया क्या ऐसा इसको दिखे जहां आउलाद बही पे मा की दुआए जाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे माने अपने पती से बोला माने अपने पती से बोला बेटा आया है खाने रूखे पन से बोला पती सुन तेरी मर जी तू जाने खाना उसकी पसंद का मा हातों से अपने बनाने लगी फिर अपने बेटे की थाली में पकवान सजाने लगी ममता का आचल है माए माए दुआ बरसाएंगी विखरे हुए रिष्टों की आदे गुडिया को थाली दे करके गुडिया को थाली दे करके बोली जा दे आ उसको जो भी मांगे खाने को वो बेटी आज खिला उसको देख रही थी हैरानी से गुडिया मा की आखों को रोक न पाई थी जो अपनी आखों की बरसाथों को बदली है बरसाथ की बेटी बरसिक ये थम जाएंगी मिखरे हो बेरिष्टों की आदे मिखरे हो बेरिष्टों की आदे खाने लगा लाल जब खाना ममता भाव विभोर हुई छलक गई अखियों की बदली बारिष इतनी जोर हुई मुह में डाला पहला निवाला हुई बड़ी हैरानी है स्वाद है ये मेरी मा के हात का दिश जानी पहचानी है बहन जी खाना किसने बनाया क्या हम को बत लाएंगी बिखरे हो बेरिष्टों की आदे बिखरे हो बेरिष्टों की आदे पूछा गुडियाने तब उससे क्या कोई कमी है खाने में हात बटाती हूँ मैं मा का खाना रोज बनाने में बोला बेटा मा से अपनी मुझे मिला दो बहन मेरी अपनी मा से सुनो हमारी बात करा दो बेहन मेरी अपनी मा का आज आप क्या दर्शन हमें करवाएंगी बिखरे हुबे रिष्टों की आदे बिखरे हुबे रिष्टों की आदे खाना आप खाईये भईया मा को अभी बुलाती हूँ मम्मी के संग पापा से भी अभी तुमें मिलवाती हूँ कहके चली गई वो अंदर बैठी हुई थी जहां पे मा पीछे पीछे गुडिया के फिर बेटा भी आ गया वहां फिर जो दिलों में उठी आधिया लगता नहीं रुक पाएंगी बिखरे हुबे रिष्टों की आदे बिखरे हुबे रिष्टों की आदे जजबातों की धारा फूटी ममता का सैलाब उठा पच्छतावा बेटे की आँखों में होकर के बेताब उठा चर्णों में गिर गया मोन के फूट फूट के रोने लगा माता पिता के चर्णों को अपने अश्कों से वो धोने लगा द्रिश वहा का कलम हमारी मया नहीं कर पाएंगी विखरे हुबे रिष्टों की आदे विखरे हुबे रिष्टों की आदे गले लगाया मात पिताने दिल से उसको माफ किया बेटा बोला अपनी तरफ से आपने तो इनसाब किया नहीं हुँ मैं माफी के लायक मारो मुझे सजाए दो जुकी इस तरह मेरी नजरे कभी नहीं उठ पाएंगी विखरे हुबे रिष्टों की आदे विखरे हुबे रिष्टों की आदे राजा भाईया है तु मेरा मैं तेरी बेहना प्यारी हूँ मात पिता भाई के बीच में सब की राज दुलारी हूँ बोली बेहना सुन मेरे भाई ऐसी बात नहीं करते सुबह का भूला लोटे शाम को उसको भूला नहीं कहते बोले पिता हम रहेंगे संग में खुशियां फिर से आएंगी विखरे हुवे रिष्टों की आदे बिखरे हुवे रिष्टों की आदे बिखरा हुवा परिवार दुबारा बिखरा हुवा परिवार दुबारा प्रभु कृपा से एक हुआ हारी नफरत जीती ममता खुशियों से अभिशेक हुआ कथा लिखी सुख देविन भगतों संजे पारिक ने गाई चल गई थी छोड के घर जो बहु लोट वापस आई हो गई किरपा शाम प्रभु की घर खुशियां लहराएंगे बिखरे हुवे रिष्टों की आदे बिखरे हुवे रिष्टों की आदे कर दो कि आदे हुआ है प्रभु कार और प्रभु की आदे